Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम Bankevra bhaag 1 में संकलित एक कविता पढ़ेंगे, nij karam, और जिसके लेखक है धनंजय नाथ तिवारी। nij karam कविता के लेखक कौन है? धनंजय नाथ तिवारी। और ये राग पावस पर आधारित है। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अभी तक भी जितने लोग nagpuri पेपर लिए हैं उन तक वीडियो नहीं पहुंचा है, आप वीडियो को शेयर करके उन तक पहुंचाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करेंगे। पहले पूरा पढ़ेंगे ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि ये कविता किस कविता का भाग है। कहने का अर्थ है कि आपको बीच से कोई लाइन दे देगा और पूछेगा कि ये किस कविता का है, तो आपको याद होना चाहिए कि ये किस कविता का है। तन चाहे जतई सुंदर पाए, प्राण पंछी जब उड़ जाए, लागे बोझ सब करे, बंद मुट्ठी रहे आवे घरी, खुला तरहत जाए घरी, कोई नहीं डगरे भाई, nij karam संगे सगरे। साढ़े तीन गज ढाइप देल, भाई मिली कांधे लेल, राम नाम पुकारे, सारा सैज के तैयार भेल, कोई आगे जराए देल, कोई माटी तर धरे भाई, nij karam संगे सगरे। फेरा लेके जे कसम खाए, झरझर लोर बहाए, गिरे घर भीतरे, पुत्र मुखे अग्नि देल, तेरहवा जब बीत गेल, पगड़ी सिर परे भाई, nij karam संगे सगरे। काइल तक जे रहें संग, करली जेकर ले सबके तंग, धन लूट बटोरे, माया में गमली उनके भुलाए, जायक परी सेके बिसराए, एक एहे तो नी टरे भाई, nij karam संगे सगरे। पाप के मिली जुदा सजाए, पुण्यक फल जरूर पाए, प्रभु से नहीं डरे, लाख चौरासी जन्म जाल, परम धाम से नेह लगाल, सत्संग करे भाई, nij karam संगे सगरे। मवैत उके डरुआए, करतब से जे कतराए, हरि जाप नहीं करे, नाम अमर लिखल जाए, सुगंध जब तिवारी पाए, करे जय गिरधरी भाई, nij karam संगे सगरे। तो यह है कविता। अब इसका लाइन बाय लाइन अर्थ देखेंगे। <clears throat> nij karam Dhananjay नाथ तिवारी के द्वारा लिखा गया और ये राग पावस पर आधारित है। और इसमें क्या कहा गया? nij karam, nij karam यानी कि नीच कहते हैं अपना, कर्म यानी कि कर्म, अपना कर्म। कहा जाता है ना कि जो जैसा करेगा वैसा पाएगा। तो इसमें यही बतलाया गया है कि आप दुनिया में कुछ भी करते हैं उसी का फल आपको, वही चीज़ आप ले जाते हैं। दुनिया से अब जब जाने लगते हैं तो आप अपना कर्म लेके जाते हैं, चाहे वो कर्म अच्छा हो या बुरा हो। आप दुनिया में कुछ भी कमाते हैं उसका कोई वैल्यू नहीं है। आप जो कर्म करते हैं वही लेकर जाते हैं जब आप इस दुनिया से जाने लगते हैं। उसी को इसमें बताया गया है। तन चाहे जतई सुंदर पाए, प्राण पंछी जब उड़ जाए, लागे बोझ सब करे। <clears throat> तन यानी कि शरीर, चाहे यानी कि चाहे जतई यानी कि जितना सुंदर पाए। तन यानी कि शरीर आपको जितना भी सुंदर मिला है, कहने का अर्थ हुआ कि शरीर आपका जितना भी सुंदर है, जितना भी सुंदर आपका शरीर आपको मिला है, प्राण पंछी जब उड़ जाए, प्राण पंछी यानी कि जब आपका प्राण शरीर से निकल जाता है, उड़ जाए, यानी कि प्राण जब उड़ जाता है आपके शरीर से, लागे बोझ सब करे, तो क्या हो जाता है, यही शरीर एक बोझ बन जाता है, सबके लिए ये एक बोझ हो जाता है। कहने का अर्थ है आपका तन कितना भी सुंदर हो, लेकिन जब इससे प्राण निकल जाता है, जान निकल जाता है, तो क्या हो जाता है, ये शरीर एक बोझ हो जाता है। और लोग चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी इसको क्या करें, दफना दे या जला दें। बंद मुट्ठी रहे आवे घरी, खुला तरहत जाए घरी, कोई नहीं डगरे भाई, निज करम संगे सगरे। बंद मुट्ठी रहे आवे घरी, कहने का अर्थ होता है कि जब बच्चा पैदा रहता है, बंद मुट्ठी, मुट्ठी यानी कि मुट्ठी, जब बच्चा पैदा होता है तो क्या होता है, उसका मुट्ठी बंद रहता है। खुला तरहत जाए घरी, और इंसान जब मर जाता है तो क्या होता है, उसके दोनों हाथ क्या होते हैं, हथेली क्या रहता है, तरहत यानी कि हथेली खुला रहता है। बच्चा जब पैदा होता है तो मुट्ठी बांध के आता है, और जब मरने लगता है तो क्या होता है, उसका जो हथेली है वो खुला रहता है। आप सुने होंगे कि सिकंदर महान जो दुनिया को जीता था, जब वो मर गया तो वो मरने से पहले कहा था कि मेरा दोनों हाथ को कफन से बाहर निकाल देना, ताकि दुनिया को ये पता चले कि मैं दुनिया तो जीत लिया हूँ, लेकिन मैं कुछ लेकर नहीं जा रहा हूँ और मेरे दोनों हाथ खाली हैं। तो ये आप सुने होंगे। तो उसी को कह रहा है कि मुट्ठी बंद करके आए थे दुनिया में, लेकिन जाने समय क्या है, हाथ खुला है, कुछ नहीं लेके जा रहे हैं। कोई नहीं डगरे भाई, डगर कहते हैं रास्ता को, और रास्ता में कोई नहीं है, कोई साथ देने वाला नहीं है। निज करम संगे सगरे, निज करम यानी कि आप जो अच्छा कर्म किए हैं, संगे यानी कि साथ, सगरे यानी कि चारों तरफ, यानी कि सभी जगह। तो जो आप अच्छा काम किए हैं वही साथ में है और सभी जगह वही काम देगा। क्या जो आप अच्छा कर्म दुनिया में किए हैं वही साथ जाएगा और वही सभी जगह काम भी आएगा। साढ़े तीन गज ढाइप देल, भाई मिली कांधे लेल, राम नाम पुकारे। साढ़े तीन गज, साढ़े तीन गज किसको कह रहा है, कफन को। ढाइप देल यानी कि ढक दिया, ढक दिया गया। साढ़े तीन गज यानी कि कफन क्या किया गया, कफन ढक दिया गया मरने के बाद। भाई मिली कांधे लेल, और भाई लोग क्या किए, कांधे में उठा लिए। मरने के बाद क्या किए, कफन पहनाया गया, फिर कांधे में उठाया गया, कंधे में उठाया गया और राम नाम पुकारे, और राम नाम पुकार के क्या किया गया, घर से निकाल दिया गया और ले जा रहे हैं। सारा साइज के तैयार भेल, कोई आगे जराए देल, कोई माटी तरे धरे भाई, नीच करम संगे करम। तो क्या हुआ, कि सारा तैयारी हो गया, मतलब जलाने का या मिट्टी के अंदर दफनाने का क्या हुआ, सारा चीज़ तैयार हो गया। कोई आगे जला दे, मतलब उसके बाद क्या हुआ कि कोई आग ही जला दिया। कोई माटी तरे धरे भाई, माटी यानी कि मिट्टी, तरे यानी कि नीचे, धरे यानी कि रखना। तो क्या बोल रहा है, कोई आग ही जला देता है या कोई क्या करता है, मिट्टी के अंदर दफना देता है, रख देता है। निज कर्म संगे सगरे, लेकिन जो अच्छा कर्म है वो साथ रहता है, हमेशा साथ रहेगा और सब जगह रहेगा। फेरा लेके जे कसम खाए, झरझर लोर बहाए, गिरे घर भीतरे। देखिए फेरा लेके, फेरा लेके यानी कि शादी के समय में जो सात फेरा लिया जाता है उसको बोल रहा है। फेरा लेके जे कसम खाए यानी कि इसमें पत्नी के बारे में बात किया जा रहा है। अगर पत्नी मरी है यानी कि औरत मरी है तो पति के बारे में, और पति मरा है यानी कि लड़का मरा है तो पत्नी के बारे में बोला जा रहा है। तो फेरा लेके जे कसम खाए यानी कि शादी के समय में फेरा लिया जाता है और साथ जीने मरने का कसम खाया जाता है, उसके बारे में बोला जा रहा है कि झरझर लोर बहाए, वो क्या कर रहा है, झरझर लोर बहा रही है। पत्नी क्या कर रही है, उसकी आंसू आंखों से क्या हो रहा है, लोर बह रहा है, झरझर झरझर उसके आंखों से लोर बह रहा है। गिरे घर भीतरे, और घर के अंदर क्या हो, होती है, वो बार बार गिरती है। जब पति मर जाए तो क्या होता है, औरत घर के अंदर क्या होती है, बार बार गिरती है, बेहोश होती है। पुत्र मुखे अग्नि देल, तेरहवीं जब बीत गेल, पगड़ी सिर परे भाई, नीच कर्म संगे सगरे। क्या होता है कि पुत्र क्या होता है, अग्नि देता है, और क्रियाक्रम के समय क्या होता है, पुत्र ही अग्नि देता है, और पुत्र अग्नि देता है। उसके बाद क्या होता है, तेरहवां जब बीत जाता है, तेरहवां जब बीत गया यानी कि तेरहवां जब बीत जाता है, पगड़ी सिर परे भाई, और उसके बाद तेरहवां बीतने के बाद क्या होता है कि सबके सिर पर पगड़ी पड़ जाता है, सब पगड़ी पहन लेते हैं। निज कर्म संगे सगरे, और निज कर्म क्या है, अच्छा कर्म आपके साथ रहता है और सभी जगह रहता है। काइल तक जे रहें संग, करले जे करली जेकर ले सबके तंग, धन लूट बटोरे। काइल यानी कि कल, कल तक जे रहें संग यानी कि कल तक जो साथ थे, रहें यानी कि थे, संग यानी कि साथ, कल तक जो साथ थे, करली जेकर ले सबके तंग, और जिनके लिए हम सबको तंग किए, परेशान किए, धन लूट बटोरे, यानी धन यानी कि धन लूटे, पैसा लूट के जमा किए, बटोरे। कहने का अर्थ है कि एक इंसान क्या करता है, अपने घर वालों के लिए क्या करता है, जो कल, कल तक साथ थे उसके लिए क्या करता है कि दुनिया को परेशान करता है, दुनिया से छीनता है, जमा करता है, परेशान होता है, धन जमा करता है। किसके लिए? अपने घर वालों के लिए। एक इंसान क्या करता है, धन को जमा करता है। अगर धन अच्छे से नहीं कमा पाता है तो लूट के भी लाता है, सब तरह का काम करता है। किसके लिए? अपने घर वालों के लिए। एक इंसान मेहनत मजदूरी सभी तरह का काम करता है। तो क्या कह रहे हैं कि कल तक जो साथ थे उनके लिए हम क्या किए, सबको परेशान किए और धन जमा किए।
माया में गमली उनके भुलाए, और गम में क्या हुआ, माया में क्या हो गया, उनको भुलाना पड़ रहा है। क्या हो रहा है, जिनके लिए हम इतना कुछ किए उनको भुलाना पड़ रहा है, भूलना पड़ रहा है। जायक परी सेके बिसराए, जायक परी यानी कि जाना पड़ेगा, जायक यानी कि जाना, परी यानी कि पड़ेगा, सेके बिसराए, बिसराए यानी कि भूल के, उन लोगों को क्या करना पड़ेगा, हमको भूल कर जाना पड़ेगा इस दुनिया से, जिनके लिए हम इतना कुछ किए, धन जमा किए, लेकिन अब जाने के समय उनको भूलना भी पड़ रहा है और उनको भूल के हमको जाना पड़ रहा है अकेले। एक यह तो नहीं टरे भाई निज कर्म संगे सगरे, और एक यही जो है जो कि आपका साथ रहता है, जो आपका साथ नहीं छोड़ता है, क्या, निज कर्म यानी कि आपका अच्छा कर्म जो है वही आपके साथ जाता है। पाप के मिली जुदा सजाए, पुण्यक फल जरूर पाए, प्रभु से नहीं डरे। पाप के मिली जुदा सजाए, कहने का अर्थ है कि जो पाप किया होगा उसको बाद में सजा मिलेगा, पुण्यक फल जरूर पाए, जो पुण्य किया होगा, पुण्यक यानी कि पुण्य का फल भी जरूर मिलेगा, प्रभु से नहीं डरे। प्रभु से क्या करना है, नहीं डरना है, ईश्वर से भगवान से नहीं डरना है। जो पाप किया होगा उसको पाप का सजा मिलेगा, और जो पुण्य किया होगा वो पुण्य का फल जरूर पाएगा। लाख चौरासी जन्म जाल, परम धाम से नेह लगाल, सत्संग करे भाई निज कर्म संगे सगरे। लाख चौरासी जन्म जाल, देखिए पुराणों में क्या कहा गया है, लाख चौरासी शब्द आया है पुराणों में। कहने का अर्थ है कि दुनिया में चौरासी लाख योनि है, जिसमें से सबसे अच्छा योनि इंसान का माना गया है और उसी से इंसान का जन्म होता है, तो उसी को कहा गया है लाख लाख चौरासी। तो ये पुराणों में कहा गया है कि चौरासी लाख योनियां हैं छोटे बड़े दुनिया में, उनमें से इंसान का जो पैदाइश होता है, पैदा होता है, वो सबसे अच्छे योनि से होता है, उसी को बोल रहा है जन्म जाल, लाख चौरासी जन्म जाल। परम धाम से नेह लगाल, परम धाम से कहने का अर्थ है, परम धाम कहते हैं स्वर्ग लोक को, स्वर्ग को। तो जो स्वर्ग से नेह लगाता है कौन, जो सत्संग करे भाई, जो सत्संग करता है वो क्या कर रहा है कि स्वर्ग लोक से नेह कर लगा रहा है, स्नेह लगा रहा है, प्रेम लगा रहा है। परम धाम से नेह लगाल सत्संग करे भाई। अगर स्वर्ग लोक से आपको प्रेम है तो क्या कीजिए, सत्संग कीजिए। निज कर्म संगे सगरे, और जो आपका अच्छा कर्म है वो हमेशा आपके साथ रहेगा। मवैत उके डेरुआए, कर्तव्य से जे कतराए, हरि जाप नहीं करे। मौत किसको डर डेरुआए, मवैत कहते हैं मौत को, मवैत इसमें मौत को कहा जा रहा है, उके यानी कि उसको, डेरुआए यानी कि डरवाएगा। मौत उसको डर, डरवाता है, कर्तव्य से जे कतराए, जो कर्तव्य कहते हैं कर्म को, काम को, मेहनत को, तो मौत उसी को डरवाता है जो काम से कतराता है, काम से भागता है, मेहनत से भागता है, मौत उसी को डरवाता है।
हरि जाप नहीं करे, और जो हरि जाप नहीं करता है उसी को क्या होता है? मौत उसी को डरवाता है। नाम अमर लिखल जाए सुगंध जब तिवारी पाए, नाम उसका अमर लिखा जाएगा और सुगंध जब तिवारी पाए, सुगंध यानी कि महक, आप जान रहे हैं तिवा, तिवारी इसमें तिवारी को कह रहा है जो कि ब्राह्मणों का एक शाखा है, आप देखेंगे तिवारी टाइटल रहता है। तो क्या बोल रहा है? सुगंध जब तिवारी पाए यानी कि महक जब सुगंध अच्छा गंध तिवारी पाएगा जब पाता है, करे जय गिरधरे भाई, गिरिधर यानी कि पर्वत को धारण करने वाला, गिरिधर किसको कहा जाता है? श्री कृष्ण जी को कहा जाता है गिरिधर। तो करे जय गिरिधर भाई यानी कि क्या कहना करना है? जय गिरिधरे करना है। Nij karam संगे सगरे यानी कि जय कृष्ण करना है तो तिवारी उसका क्या सुगंध पाएगा, किसका? आपका परम धाम यानी कि स्वर्गलोक का। Nij karam संगे सगरे यानी कि आपका जो अच्छा कर्म है वो हमेशा आपके साथ जाएगा। तो आप समझ गए होंगे कि इस कविता का क्या भाव अर्थ है, इसका भावार्थ आप समझ गए होंगे। और अभी भी आपको समझ में नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और इसका क्वेश्चन आंसर के लिए जो पीडीएफ ग्रुप से जुड़े हैं उनको मिल जाएगा। और उनको एक बात बता दें, जो लोग पेड पीडीएफ ग्रुप से जुड़े हैं, हम दो तीन दिन से पीडीएफ नहीं डाल पा रहे हैं, थोड़ा हम बिजी हैं। आज से हो सकता है हम पीडीएफ डालेंगे उसमें जो भी महत्वपूर्ण पीडीएफ है। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching.